यूपी में कहीं भी सड़क पर नमाज नहीं पढ़ी गई, आस्था की वजह से किसी को समस्या नहीं होनी चाहिए। यूपी में लाउड स्पीकर का शोर खत्म कर दिया गया। उन्होंने कहा कि जो संवाद से नहीं मानेंगे वो कानून से मानेंगे।
सीएम ने Uttarakhand वासियों का आभार जताते हुए कहा कि चुनाव के दौरान यहां के लोगों ने पीएम मोदी के नेतृत्व में यहां बीजेपी को अपना समर्थन दिया है और यहां पुष्कर सिंह धामी को सीएम बनाया है। उन्होंने कहा कि यहां आकर मुझे बहुत खुशी हुई।
Uttarakhand के तीन दिन के दौरे पर पहुंचे CM Yogi ने पंचूर गांव में अपनी मां के साथ मुलाकात की। सावित्री देवी से मिलने के लिए पहुंचे, मां के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया। यमकेश्वर में कार्यक्रम स्थल से अपने गांव पैदल पहुंचे CM Yogi.
भतीजे अखिलेश यादव पर किए गए ट्वीट पर शिवपाल यादव ने चुप्पी साधी, कुछ भी बोलने से इनकार किया। फिलहाल प्रसपा दफ्तर में कार्यकर्ताओं से कर रहे हैं मुलाकात।
कल प्रसपा अध्यक्ष शिवपाल यादव ने ट्वीट कर बोला था अखिलेश यादव पर बड़ा हमला, लिखा हमने उसे चलना सिखाया उसने हमें रौंदा। लिखा था कि अब सम्मान के साथ कभी नहीं होगा समझौता।
केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल दो दिनों के हरिद्वार दौरे पर हैं। वहां पर पहले उन्होंने पतंजलि योगपीठ में आयोजित कार्यक्रम में शिरकत की और इसके बाद परिवार के साथ हर की पैड़ी पर गंगा पूजन में हिस्सा लिया।
हरदोई के रसखान प्रेक्षागृह में भगवान परशुराम जन्मोत्सव कार्यक्रम में शामिल होने पहुंची उच्च शिक्षा राज्य मंत्री रजनी तिवारी ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जन सेवा कर रहे हैं, जबकि चाहे राहुल गांधी हो या फिर अखिलेश यादव, ये लोग सिर्फ राजनीति करते हैं।
अल्मोड़ा पहुंचे लोकसभा सांसद अजय टम्टा ने प्रदेश के जंगलों में लगी आग को लेकर फिक्र जाहिर की। उन्होंने कहा कि फायर सीजन में जंगलों को आग से बचाने के लिए बेहतर योजना बनाने की आवश्यकता है। इस दौरान उन्होंने वन विभाग के अधिकारियों को जरूरी निर्देश दिए। नोएडा
नोएडा में पार्किंग को लेकर हुए विवाद में लड़की ने जमकर किया हंगामा। सेक्टर अठहत्तर अंतरिक्ष गोल्फ व्यू वन सोसाइटी का ये पूरा मामला। वीडियो में कार पार्किंग को लेकर नाराज दिख रही है लड़की, कार पर डंडा मारकर जताया गुस्सा, पुलिस ने मुकदमा किया है दर्ज।
पौड़ी जिले में लॉ एंड ऑर्डर को बरकरार रखने के लिए सत्यापन अभियान जारी है। इसके तहत जगह जगह पर लोगों का सत्यापन किया जा रहा है। वहीं शहर के लोगों को I card भी मुहैया कराने की तैयारी में जुटा हुआ है पुलिस विभाग, ताकि बाहरी लोगों की पहचान हो सके।
बढ़ते अपराध पर लगाम लगाने के लिए खटीमा में भी पुलिस का सत्यापन अभियान जारी है। इस दौरान पुलिस ने कई उन लोगों का चालान भी काटा जो कि खटीमा में छिपे तौर पर रह रहे हैं।
श्रीनगर में मनरेगा के तहत होने वाले कामों का भुगतान नहीं होने से ग्रामीण नाराज दिखाई दे रहे हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि भुगतान न होने की वजह से उनके सामने आर्थिक तंगी का संकट खड़ा हो गया है। ब्लॉक प्रमुख ने इस मामले में डी एम से कार्रवाई करने की मांग की है।
रायबरेली में दो दिन पहले संदिग्ध हालत में गायब हुए अधेड़ का शव नाले के पास से मिलने से हड़कंप की स्थिति। परिजनों ने थाने में लिखवाई है अधेड़ की गुमशुदगी की रिपोर्ट। मामले की जांच में जुटी है पुलिस।